सबको जय यीशु की। प्रभु यीशु क्रिस्त में प्यारे भाइयों बहनों, नव जीवन का संदेश इस शीर्षक के अंतर्गत प्रतिदिन का ईश्वर का जीवंत वचनों को सुनने के लिए, समझने के लिए, उन वचनों के अनुसार जीवन बिताने की शक्ति, सामर्थ्य, कृपा, अनुग्रह मांगने के लिए मैं आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज जुलाई की 26 तारीख है और आज के दिन में हम सभी संत जोकिम और संत अन्ना की हम लोग पर्व मनाते हैं, स्मृति मनाते हैं। धन्य कुंवारी मरियम के माता पिता संत जोकिम और संत अन्ना, इनके जीवनी पर जब हम मनन चिंतन करते हैं, बहुत सारी प्रेरणादायक बातें हम सबों के लिए ग्रहण करने के लिए प्रस्तुत किया गया है। जोकिम और अन्ना दोनों का जीवन इतना इतना पवित्रता, इतना प्रभावशाली था, बहुत सरल जीवन बिताते हुए ईश्वर के प्रति अटूट अटूट भक्ति विश्वास रखते हुए और उनके सामने नतमस्तक होकर बड़े ईमानदारी का एक सुंदर जीवन उन्होंने बिताया। बहुत सुंदर जीवनी की जीवनी हम सबों को आज के दिन में मनन चिंतन करने के लिए कलीसिया बुलाती है। हम प्रभु को धन्यवाद दें और आज के सुसमाचार के द्वारा मुख्य रूप से बीज बोने वाले दृष्टांत की व्याख्या करते हुए हम सबों को समझाया गया है कि हम सभी फलहीन भूमि नहीं बल्कि फलदायक भूमि जैसे बने। और ये संबोधित किया था मुख्य रूप से उस जमाने में, उस वक्त जब ये वचन सुनाया गया था बीज बोने वाले का दृष्टांत और उसकी व्याख्या इजरायली जनता के जीवन को लेकर। इजरायली जनता का जीवन एक प्रकार से फलहीन भूमि के सदृशता और फलहीन भूमि के सदृश से हटकर उन्हें परिवर्तन लाते हुए, पश्चाताप करते हुए, सच्चे ईश्वर की ओर लौट कर आते हुए, ईश्वर के आदेश के अनुसार जीवन बिताते हुए फलदायक जीवन बिताने के लिए, फलदायक भूमि बनने के लिए उन्हें निमंत्रण दिया गया था। और यही निमंत्रण भाइयों बहनों आज के दिन में हम सबों को दिया जाता है कि हम सभी फलहीन भूमि के सदृश नहीं बल्कि फलदायक भूमि के सदृश बने। इसलिए हम सबों को हमारे दिल रूपी उस खेत को फलदायक भूमि के सदृश बनाना, इसके अंदर किसी प्रकार के फलहीन फलहीन बनने की तत्व आज भी अगर मौजूद है या कांटीली भूमि के सदृश या पथरीली भूमि के सदृश या रास्ते के किनारे के भांति गंदगी पाप में कलंक है, तो उन सबों को निकालने के लिए पश्चाताप करते हुए सच्चे ईश्वर की ओर लौट के आने की और ईश्वर के प्रति श्रद्धा, भक्ति, आस्था, विश्वास का जीवन बिताते हुए फलदायक भूमि के सदृश बनने के लिए बुलावा है। इसलिए आज के इस वचन को मैं आपको, आप सबों के सम्मुख पढ़ के सुनाना चाहता हूँ। मत्ती के द्वारा रचित सुसमाचार अध्याय तेरह प्रसंग के अठारह से तेईस का प्रसंग है। यहाँ पर इस प्रकार से बात प्रस्तुत की गई है। अब तुम लोग बोने वाले का दृष्टांत सुनो। यदि कोई राज्य का वचन सुनता है लेकिन समझता नहीं, तब उसके मन में जो बोया गया है उसे शैतान आकर ले जाता है। यह वह है जो रास्ते के किनारे बोया गया है, जो पथरीली भूमि में बोया गया है, यह वह है जो वचन सुनते ही प्रसन्नता से ग्रहण करता है, परंतु उसमें जड़ नहीं है और वह थोड़े ही दिन दृढ़ रहता है। वचन के कारण संकट या अत्याचार आ पड़ने पर वह तुरंत विचलित हो जाता है। जो कांटों में बोया गया है यह वह है जो वचन सुनता है, परंतु संसार की चिंता और धन का मोह वचन को दबा देता और वह फल नहीं लाता। जो अच्छी भूमि में बोया गया है यह वह है जो वचन सुनता, समझता है और फल लाता है, सौ गुना, साठ गुना या तीस गुना। ये बात संबोधित है मुख्य रूप से इजरायली जनता के जीवन जीवन को लेकर। आज के दिन में हम सबों के जीवन को लेकर ये बात प्रभु हम सबों के सम्मुख प्रस्तुत करता है कि मैं किस प्रकार की भूमि हूँ, फलदायक भूमि हूँ या फलहीन भूमि हूँ। फलहीन हूँ तो फलदायक बनने के लिए मुझे क्या करना है, मुझे पश्चाताप करना है। और आज की इस बात को गहराई से समझने के लिए हमें प्रभु के वचनों पर मनन चिंतन करना है। मुख्य रूप से नबी यिर्मयाह दक्षिण के यूदा राज्य में नबी यिर्मयाह का जन्म हुआ, परंतु उसको ईश्वर ने उत्तर के विश्वासघातिनी इज़राइल राज्य के राज्य के यहाँ संदेश देने के लिए भेजा। इज़राइल जनता, ईश प्रजा इज़राइल राज्य में अपने सच्चे ईश्वर को त्याग कर बाल देवता और अन्य देवताओं की उपासना करने लगी और अधिक मंदिरों को बनाने लगी। देखो, इनका इज़राइल जनता का व्यवहार को लेकर ये प्रसंग हम सबों के सम्मुख रखा गया। ईश्वर द्वारा उनके खातिर किए गए चमत्कारों और शक्तिशाली कार्यों को इजरायली जनता भूल गई। इस माहौल में ईश्वर नबी यिर्मयाह द्वारा यह संदेश उनको देते हैं कि वे अपने पापों, विश्वासघातिनी कार्यों, कुकर्मों को छोड़कर सच्चे ईश्वर के पास लौट के आए, इसी में उनका कल्याण है।
इजरायली, इज़राइल अपने दुष्ट और हठीली हृदय की वासनाओं को दूर करें, विधान को याद करें, विद्रोही ना बने, पश्चाताप करें तथा अपने जीवन में परिवर्तन लाएं। इस प्रकार फलप्रद भूमि बने, ना फलहीन भूमि। नबी यिर्मयाह का संदेश आज भी हम सबों के लिए सार्थक है और लाभदायक है। इसलिए भाइयों बहनों, आज के दिन में इस वचन को सुनते हुए हम अपने व्यक्तिगत जीवन पर विचार करें, किस प्रकार की भूमि के सदृश मैं हूं, फलहीन या फलदायक। अगर फलहीन है, इसका मतलब मैं ईश्वर के वचन नहीं सुनता हूं, उसके अनुसार नहीं चलता हूं और मेरे अंदर अनेक प्रकार की बुराइयां पनप रही हैं और इस वजह से ईश्वर का वजह, वचन पनप नहीं पा रहा है, ईश्वर का वचन का प्रभाव मेरे जीवन में नहीं आ पा रहा है, जिसके इसका मतलब यह है कि मुझे इस फलहीन भूमि को पहचानते उसके अंदर के बुराई के तत्वों को सारा बाहर करना है। जैसे आज के वो सब सुसमाचार में बताया है, पथरीली भूमि, कांटीली भूमि, रास्ते के किनारे, ऐसे सारे तत्वों को बाहर करते हुए उसको उपयुक्त बनाना है, फलदायक, तभी जाके मेरे जीवन में फल आ सकते हैं। इसलिए सबसे, अ, सबसे महत्वपूर्ण कार्य हम सबों को यह करना है, ईश्वर की ओर मुड़ते हुए, हमारे गलतियों को स्वीकार करते हुए, सच्चा पश्चाताप करते हुए प्रभु के वचन के अनुसार जीवन बिताने का दृढ़ संकल्प करना होगा। तब जाके हम लोग फलदायक भूमि के सदृश बनेंगे और ऐसा जीवन जित-, बिताएंगे तो निश्चित रूप से हम प्रभु की महिमा देख पाएंगे, प्रभु की महिमा कर पाएंगे और हमारे जीवन के द्वारा हम प्रभु की गवाही बनेंगे, प्रभु की साक्षी बनेंगे। वही प्रभु हम सबों की मदद करें, हम सबों की सहायता करें, ताकि हम सभी हमेशा फलदायक भूमि बनकर हमारे जीवन के द्वारा फल उत्पन्न करने वाले लोग बने। प्रभु के मूल्यों को, सिद्धांतों को हमारे जीवन में पनपने दें, विश्वास में दृढ़ हो जाएं, मजबूत हो जाएं, प्रभु का प्यार एक दूसरे के साथ बांटें। इस प्रकार के प्रभु के सेवा में हम सभी लगे रहें। प्रभु हम सबों की मदद करें, हम सबों को आशीष दें, बरकत दें। सबको धन्यवाद, सबको जय यीशु।